जय हिंद, नमस्ते, वंदे मातरम साथियों, आप सभी लोग देख रहे हैं Samadhanstudy और आप सभी का ही स्वागत है। देखिए साथियों, PNST जो है एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका है। अभी जो है आप सभी को बता दूं, DME की जो है काउंसलिंग होने वाली है। अब DHS की सीट जो है रिज़ल्ट के बीच में आना चाहिए, तो आपका जो आपका DME की भर्ती, DHS की भर्ती होगी। सो ओके साथियों, अब देखिए क्या यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि नॉर्मलाइजेशन कैसा होगा। काफ़ी बच्चे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करते हैं कि सर हमारे 5 से 6 नंबर कैसे बढ़ेंगे, सभी के मार्क्स बढ़ेंगे क्या। तो देखिए साथियों, इस लिए ही ये वीडियो बनाया गया है कि नॉर्मलाइजेशन फैक्टर होता क्या है, किस तरीके से वर्क करता है, और रिज़ल्ट की बात करें तो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए, और काउंसलिंग के लिए क्या है प्रोसेस, ये सब कुछ बताने वाला हूँ। तो पहले तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाकर पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको पूरी प्रोसेस मिलती रहे। जो भी अपडेट हो, जितनी भी अपडेट PNST से रिलेटेड हो, चाहे नर्सिंग के रिलेटेड हो, वो सारी आपको समय रहते ही अपडेट प्रोवाइड हो जाए। तो पहले तो मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलूँगा और वहीं से सारी हम लोग जानकारी को आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। देखिए साथियों, अब यहाँ पर बात करते हैं रिज़ल्ट की। ठीक है साथियों, रिज़ल्ट की बात करते हैं, PNST के रिज़ल्ट की बात हम लोग करें तो गाइस आपको बता दूं, अभी जो है आपके आंसर की आई है, आंसर सी का फिर रिज़ल्ट आएगा और उसके बाद आपका जो है मेन जो है रिज़ल्ट आएगा। मतलब अप्रॉक्स जो है 15 से 20 दिन के अबव ही, मतलब 15 से 20 दिन लग जाएगा आपके रिज़ल्ट आने में। ठीक है, तो रिज़ल्ट आपका 15 से 20 दिन में आएगा। अब क्योंकि आपको ना, आप रिज़ल्ट की बात क्या करेगा, इस रिज़ल्ट जो है आपने अपना रिज़ल्ट देख लिया, ठीक है, रिज़ल्ट की क्या बात करें, आपने अपना रिज़ल्ट देख लिया है। बात करें मेरिट लिस्ट की, ठीक है बच्चा, मेरिट और आपकी रैंक, आपका रैंक बताएगी कि कितने बच्चों का सिलेक्शन होगा। ठीक है, जैसे कि आठ सौ, आठ सौ दस सीट है तो ऑब्वियसली आपको पता है कि 810 सीटों के अंदर अगर आप लोग आते हैं, अगर आपसे आठ सौ जो है दस सीट में आपके रैंक है तो आप लोग का सिलेक्शन हो जाएगा। तो रैंक ही आपको बताएगी, हमें भी पता चलेगा जब रैंक, जब रिजल्ट आएगा तो आपकी रैंक बन के आएगी और रैंक बन के आने के बाद ही हम लोग बता पाएंगे कि कितने बच्चों का और कितने मार्क्स पर सिलेक्शन होगा। ठीक है, कितने मार्क्स पर सिलेक्शन होगा ये भी हम रैंक पर ही डिसाइड करेंगे। तो नॉर्मलाइजेशन आपको बता देते हैं। अब नॉर्मलाइजेशन फैक्टर क्या होता है, तो देखिए गाइस, जैसे कि 18 तारीख का फर्स्ट शिफ्ट था और 18 तारीख का सेकंड शिफ्ट था, तो ये दोनों शिफ्ट में आपका नॉर्मलाइजेशन होगा। मतलब अब वहाँ देखा जाएगा कि यहाँ पर कौन सा शिफ्ट टफ था। देखिए आपके लिए तो सब शिफ्ट टफ ही होंगे क्योंकि आपने उतना पढ़ा नहीं है, पर एग्जामिनर की अकॉर्डिंग, एग्जामिनर के अकॉर्डिंग जो है ये पेपर टफ होना चाहिए, तो उससे कि आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे। मतलब टफ का मतलब समझ रहे हैं आप लोग, अगर यहाँ पर 18 तारीख के शिफ्ट का बंदा अगर यहाँ पर 90 मार्क्स लाता है, मतलब वो शिफ्ट टफ था। अगर 19 तारीख में कोई बच्चा 110 मार्क्स लाता है तो वो शिफ्ट ईजी था, मतलब यहाँ पर कम स्टूडेंट के मार्क्स बढ़ेंगे। अगर आपका 18 तारीख से अधिक जो है मार्क्स किसी बंदे का नहीं आया तो आपके मार्क्स ज़्यादा बढ़ेंगे। तो अप्रॉक्स 4 से 5 मार्क्स बढ़ सकते, पर पर्टिकुलर सभी के नहीं बढ़ेंगे। ये, ये भी ध्यान रखिएगा, पर्टिकुलर सभी बच्चों के मार्क्स नहीं बढ़ेंगे, ठीक है ना। तो ये सब कुछ होता है नॉर्मलाइजेशन फैक्टर के ऊपर। तो शिफ्ट ही डिसाइड करती है कि कितने मार्क्स आपके बढ़ने वाले हैं। कम तो बहुत कम ही होता है, मतलब कम एक मार्क्स से दो मार्क्स ही कम होता है, पर कम रेयर कंडीशन में ही कम मार्क्स होते हैं। अधिक से अधिक मार्क्स, अब ये ना बोलिएगा कि सर 50 मार्क्स है तो 10 मार्क्स बढ़ जाएंगे, 60 मार्क्स, ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। समझ गए आप लोग, एक दो मार्क्स बढ़ जाते हैं, ज़्यादा नहीं बढ़ते। तो होप मत लगाइएगा आप लोग कि सर मेरा हो जाएगा, मेरा हो जाएगा। अब जो है आपने जो गलतियाँ की हैं उस पर वर्क करें। लाइव क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, प्रीवियस ईयर पेपर देना स्टार्ट कर दिया मैंने, उसको लगाइए, क्योंकि जनवरी और फरवरी में आपको पता है फॉर्म आने वाले हैं, ठीक है ना। तो हम लोग इसकी तैयारी कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। यूट्यूब पर क्लासेस चल रही है, ठीक है ना, यूट्यूब पर सारी क्लासेस नीट की तैयारी कर सकते हैं। तो सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट चल रहा है अभी, कोई भी पेड बेस बेच लॉन्च नहीं है, तो आप लोग आसा, आसानी से और आराम से पढ़ सकते हैं। तो ये सारा प्रोसेस है, तो समझ में आ चुका होगा आई होप. रिज़ल्ट आपको तो पता है 10-15 दिन बाद आएगा, कैसे चेक करना है मैं सब कुछ बता दूंगा। चलिए, और काउंसलिंग की बात करें, ठीक है, ऊपर काउंसलिंग भी लिखा है, तो देखिए आपका डीएमई की साइट पर जो एमपी ऑनलाइन से, एमपी ऑनलाइन से आपकी प्रोसेस होगी जो काउंसलिंग की है, वो भी मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा जब रिजल्ट आ जाएगा। और कैसे कॉलेज अरेंज करना है इसकी जानकारी भी मिल जाएगी, कौन सा कॉलेज बेस्ट है ये भी इसकी जानकारी मिल जाएगी, सारा कुछ कहाँ स्टडी हो रही है अच्छे से, ये सब कुछ आपको जो है स्टेप बाय स्टेप मिलते रहेगा जैसे जैसे जो है आपकी प्रोसेस आगे बढ़ती जाएगी। तो चलिए इसी के साथ मिलते हैं नए वीडियो में। चलिए आपको पूरा सेटिस्फेक्शन मिल चुका होगा क्या है क्या है। और कट ऑफ की बात करेगा, इसमें मैंने जो कट ऑफ बताया उसी के अगल बगल ही कट ऑफ रहेगा, क्योंकि अब काफ़ी सारे वीडियोस देखेंगे आप लोग और अपने आप को आप लोग भ्रम में मत रखिए, ठीक है। एथेंटिक कट ऑफ निकाला है मैंने तो उसको ज़रूर देखिएगा और भ्रम में मत रहिएगा। नए सिरे से स्टडी आप लोग करना स्टार्ट कर दीजिए और शॉर्टकट के पीछे मत भागिए। फिर मैं कहूँगा जो लॉन्ग कट में जाता है, ठीक है, जो अभी हमारे पास डेढ़ दो चार महीने बचे हैं उस पर आप लोग वर्क करें, शॉर्टकट ना पढ़ें, पूरा जो है एन सी ई आर टी पढ़ें और जो है अच्छे से अच्छे आप लोग जो है लाइव क्लासेस लेके मार्क्स ला ला सकते हैं। चलिए, जय हिंद, नमस्ते।